आप में से बहुत लोगों ने रेक्री सीखा होगा किसीने लेवल वन, किसीने लेवल टू या फिर किसीने नहीं भी सीखा होगा ठीक है? सबसे पहले हम यह जानने कि देखी क्या है देखी एक प्रकार की सफेद उच्जा है कॉस्मिक एलर्जी है डॉक्टर मिकाओ उसी दौरा इसका अविश्कार किया गया था ये विद्या हमारे भारत की है कौतम बुझ जी के समय से ये विद्या चली आ रही है लेकिन इस विद्या पर जादा काम नहीं हुआ जिसके कारण ये विद्या दीरी दीरे एक टीचर थे, स्प्रिक्च्वल गुरू थे, उनसे उनके एक विज्जारती ने एक सवाल किया, उनसे पूछा, एक विज्जारती ने कि भई, जैसे हम लोग किसी को जब हम आशिरवाद देते हैं, तो हमारे हादों से एक उर्जा निकल दी है, अधिकतर आप लोगों ने द ये कैसे पॉसिबल हो सकता है, हातों के माध्यम से, तो उनके पास इसका कोई जवाब नहीं था, उन्होंने इसका जवाब ढूंडा, और इस जवाब को ढूंडने के लिए उन्होंने अपने जॉब को रिजाइन करा, और बहुत सब जगाओं पे गुमें, पुरे संसार में लगवख वो गुमें, और जहां भी वो जाते, वहां की पूरी भाशा को सीखते, वहां के स्पिरिच्वल गुरू से मिलते, और इसके उपर सर्च करते, बहुत सारी जगाओं पे जाने के बाद, उन्हें इतना तो समझ आ गया था, कि ये विद्या भारत से रिलेट करती है जब उन्हें कहीं पर इसका कोई आंसर नहीं मिला, तो वो वापस जपान चले गए, और फिर उसके बाद वो भारत, भारत में आने के बाद, उन्हें इसका आंसर तब भी नहीं मिला, वो वहां पर गए, वहां पर जहां पर गौतम गुद्धा के आश्रम में गए, वहां प और उसका आन्सर नहीं मिला जो पूरी तरी के से हताश हो गए तो उन्होंने कहा कि अब मैं साधना में बैट जाता हूं आर वह आ बाट वह इक्स दिनsam उन्हें अग्छी की उन्हें पूरी साधना हो गई और वो बिल्कुल कमजोर हो गए उनके शरीर से उनसे कुठा भी नहीं जा रहा था उनको लगा कि अब शायद वो नहीं बचेंगे अब उनके प्राण नहीं बचेंगे और अब वो मर जाएंगे ऐसे विचारों में उनका दिमाग चल रहा था और ऐसे सोचते सोचते वो एक जगे पर पड़े पड़े सोच रहे थे कि अचानक से एक सपीट रंग उर्जा आत्मान से आई और उस उर्जा ने उनको connect किया और जैसे ही वो उर्जा उनके उपर आई वो एकदम से उठ कर हो गए और वो उर्जा क्या थे वो उर्जा थे हमारी सफेज रंग की उर्जा जैसे ही वो उसके कनेक्शन में आए वो तुरंट खड़े हो गए उनको महसूस हुए जो सिंबल्स जिनको पर हम काम करते हैं रेकी के अंदर उस सभी सिंबल्स उनको यूनिवर्स से मिले उसके बाद वह इस तरीके से खड़े हो गए जैसे कि कुछ हूँ नहीं नहीं लग ब्लड आया तो उन्होंने उस अपने पैन को जैसे ही उन्होंने पंड करके पकड़ा उसको अपने पैन भी क göst थीक हो हुए तो उननों समझ नहीं आया कि यह कैसे हो गया उसके बाद फिर वो और नीचे आए उन्होंने देखा वहाँ पर एक महा मारी पहली हुई है लोग बहुत परिशान है उन्होंने दीर दीरे लोगों को जैसे जैसे वो लोगों को सपर्श करते जा रहे थे लोग ठीक होते जा रहे थे धीरे धीरे उन्हों को इन चीजों की awareness होनी शुरू हो गई उन्हें समझ में आने लग गया कि जो वो एक तफेद रंगी उर्जा उनके साथ connect हुई उस उर्जा के माध्यम से उन्हें ये सारी शक्तियां ये सारी powers एक symbol के माध्यम से उन्हें मिले और फिर उन्होंने उसके उपर research करते रहे और research करते उन्होंने बहुत सारे इन चीजों के उपर research करा बहुत सारा इन चीजों के काम करा और फिर धीरे धीरे ये विज्ञा भी फैलनी शुरू हो गई और अब भारत में भी लोग इस विज्ञा को जानने लगते हैं जो कि हमारी विज्ञा भारत की ही थी लेकिन भारत पे उस पे काम ना होने के कारण डॉक्टर मिकाउ उसी ने इसका पुने अविश्ञार किया और अब ये विज्ञा धीरे धीरे सब जगा पे पैंदी जारे रेकी को हम एक परकार से सपर्ष्ट चकिस्था भी कहते हैं रेकी ना तो कोई तंत्र है ना तो कोई मंत्र है ना तो कोई जंत्र है रेकी एक परकार की सफेद ऊचा है, एक कॉस्मिक एनरजी है, जो हमेश देवे शक्ति जिसको हम बोलते हैं, परमात्मा से हमें मिलती है, परमात्मा हर व्यक्ति के अंदर ही होता है, जब हम हमारी एनरजी को इन्हांस करते हैं, हर व्यक्ति के अंदर परमात्मा होता है, हर व्यक्ति के अंदर अपनी एक शक्तियां होते हैं, बस हमें उसे समझना होता है, और रेकी के माध्यम से हम उन शक्तियों को समझते हैं, ठिक है, रेकी के अंदर हमारे जो हमारा रेकी है, इसके अंदर हमारे पांच लेवल होते हैं जो कि हमारे history of rakey जिसको हम बोलते हैं जो हमारी traditional rakey है वो हमारे सिर्फ वर सिर्फ 5 level होते हैं उसके अलावा magnified healing हो गया, violet flame रेकी हो गया, karuna रेकी हो गया magnified healing भी हमारी जो है वो हमारी traditional होती है इसके अलावा हम जो भी रेकी सीखते हैं वो सारी जैसे जैसे मास्टर्स बढ़ते जा रहे हैं वैसे वैसे मास्टर्स की अपनी खुद की बनाया हुआ अपनी खुद की क्योंकि जब हम लेवल 5 करते हैं तो हम खुद के सिंबल्स बनाते हैं और उन सिंबल्स का झाल झाल